हेलो डियर किड्स, इस वीडियो में बच्चों हम नाउन्स के पोजीशन के बारे में पढ़ेंगे। पोजीशन मतलब होता है कि किसी चीज़ का मालिक कौन है या कोई सी चीज़ किसकी है। जब हमें सेंटेंस में इस बात को बताना होता है कि आ, कोई भी जो चीज़ है, नाउन है या कोई भी चीज़ है वो किससे संबंधित है, किसकी है, तब हम पोजेशन उसको हम बोलते हैं। तो इस बात को समझने के लिए हम क्या करते हैं, जब हमें सेंटेंस में ये एक्सप्रेस करना है कि ज़रूरत होती है कि कोई कोई व्यक्ति या कोई चीज़ किसकी है या उसका मालिक कौन है या वो कोई चीज़ किसी से किससे संबंधित है, तब हम उसके लिए एपोस्ट्रोफी साइन का यूज़ करते हैं। एपोस्ट्रोफी साइन क्या होता है बच्चों, इस तरह से ऊपर एक कॉमा लगा देते हैं नाउन के साथ, जैसे सुमित्स बैग, तो सुमित के बाद ऊपर कॉमा लगा के एपोस्ट्रोफी लगा के फिर एस लिखते हैं, तो इससे पता चल जाता है सुमित्स बुक, तो किसकी किताब है, सुमित की किताब है। तो नाउन सुमित के सुमित की किताब, तो इसका मतलब हमें पता चल गया कि जो बुक है वो सुमित से बिलोंग करती है। हमें बच्चों एपोस्ट्रोफी एस, एपोस्ट्रोफी कॉमा के बाद एस लगाते हैं जब हमारा नाउन सिंगुलर होता है या एस से ख़त्म नहीं हो रहा होता है, तब हम एपोस्ट्रोफी के बाद एस लगाते हैं। जैसे कविताज हाउस, तो इसका मतलब हो गया कविता का घर। लेकिन अगर हमें प्लूरल नाउन जिसके एंड में एस है उसको एपोस्ट्रोफी लगाना होता है तो हम सिर्फ एपोस्ट्रोफी लगाते हैं, एस नहीं लिखते हैं एपोस्ट्रोफी के बाद। जैसे मार्टिन गर्ल्स, तो Martin girls, this is Martin girls, तो मार्टिन गर्ल्स में गर्ल्स प्लूरल वर्ड है, एस से खत्म हो रहा है तो उसके लास्ट में सिर्फ एपोस्ट्रोफी लगाएंगे, एस नहीं लिखेंगे। और अगर हमें कोई प्लूरल नाउन ऐसा है जिसके लास्ट में एस नहीं है तो हम एपोस्ट्रोफी के बाद एस लगाएंगे, जैसे चिल्ड्रंस क्लॉथ्स, इस तरह से हम एपोस्ट्रोफी नाउन्स के साथ लगाते हैं। अब हम इसको कुछ सेंटेंस की हेल्प से समझते हैं, जैसे कि the bag of my father, तो बैग किसका है, my father, तो my father's bag, father क्योंकि सिंगुलर है तो अपोस्ट्रोफी के बाद हम यहाँ पर एस लगाएंगे, my father's bag. इसी तरह से this shop belongs to Krishna, तो किसकी शॉप हुई, कृष्णा's शॉप, तो this is Krishna's shop, तो कृष्णा एक है और सिंगुलर नाउन है तो इसलिए एपोस्ट्रोफी के बाद एस लगेगा। The file belongs to mister Verma, तो mister Verma, this is mister Verma's file, mister Verma एक है तो एपोस्ट्रोफी के बाद एस लगेगा। बुक्स ऑफ चिल्ड्रन, तो अब चिल्ड्रन प्लूरल वर्ड है लेकिन एस से ख़त्म नहीं हो रहा है इसलिए एपोस्ट्रोफी के बाद हम एस लगाएंगे। अब हम कुछ एक्सरसाइज की हेल्प से इसको समझते हैं, जैसे कि एपोस्ट्रोफी हमें लगाना है the day of children, तो हम क्या बोलते हैं बच्चों, children's day, C H I L D R E N apostrophe S, children's day, क्योंकि चिल्ड्रन प्लूरल वर्ड है लेकिन उसके लास्ट में एस नहीं है इसलिए हम एपोस्ट्रोफी के बाद एस लगाएंगे। The room of my sister, तो क्या लिखेंगे, my sisters room, एपोस्ट्रोफी के बाद एस लगाएँगे। The voice of Lata Mangeshkar, तो लता मंगेशकर्स वॉइस। इस तरह से हम सेंटेंस फ्रेज को कन्वर्ट करते हैं। The call of the tiger, तो टाई द टाइगर्स कॉल, इस तरह से अपोस्ट्रोफी के बाद एस लगाकर। अब हम एक प्लूरल वाला भी एग्जाम्पल देखते हैं। The chatter of monkeys, तो हम यहाँ मंकीज के बाद सिर्फ एपोस्ट्रोफी लगाएँगे, मंकीज चैटर। इस तरह से हम इनको कन्वर्ट करते हैं, लिखते हैं पोजेशन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चों हम देखते हैं कि the boys work, तो यहाँ पर किसका पता चल रहा है कि बॉयज़ प्लूरल वर्ड है, द वर्क ऑफ बॉयज़, तो हम क्या लिखेंगे इसको, द वर्क ऑफ बॉयज़, इस तरह से। The elephant's nose, the nose of elephant, इस तरह से हम इन सेंटेंस को लिखते हैं। इसके बाद बच्चों हमें नेक्स्ट क्वेश्चन में एपोस्ट्रोफी मार्क करना है। तो my uncle's car is in the garage, तो माई अंकल्स कार, तो अंकल के बाद एपोस्ट्रोफी लगेगा एस से पहले। द बर्ड्स नेस्ट्स, तो बर्ड्स प्लूरल वर्ड है, तो बर्ड्स नेस्ट्स, तो birds had leaves and straw in it, तो बर्ड्स नेस्ट, बर्ड का नेस्ट नहीं है यहाँ, बर्ड्स नेस्ट, तो एस के बाद लगेगा। The girls laughter was loud, तो the girl, girls laughter was loud, तो गर्ल्स में एस के बाद लगेगा। द डोर्स हैंडल्स, तो डोर्स हैंडल में हैंडल्स तो डोर्स के बाद। बेबीज़, तो बेबीज़ में एस के बाद। सोल्जर्स यूनिफॉर्म, तो सोल्जर्स, सोल्जर के बाद एस से पहले। इस तरह से हम इन सेंटेंस में एपोस्ट्रोफी मार्क करते हैं। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा कि एपोस्ट्रोफी सिंगुलर नाउन में, प्लूरल नाउन में, प्लूरल नाउन में जो एस एंडिंग वर्ड होते हैं और जो विदाउट एस एंडिंग वर्ड होते हैं उनके साथ एपोस्ट्रोफी मार्क को किस तरह से यूज़ किया जाता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you.